उस फैमिली के लिए क्या ज़त रही जब लड़का लड़की ठाने में चले जाएंगे तो क्या रहा इसलिए माबाप से यही नवेदन है कि बच्चों का ध्यान रखिए और हमेशा के लिए इनको पूछिए कहा हैं क्या हैं लेट आई तो क्यों आई जल्दी जा रही है क्यों कहा है उसको प्रिंसिपल को यह पता नहीं है मेरे एटेंडंस कितनी लग रही है एटेंडस लगा के वो सब भाग जाते हैं पार्कों में गुमते हैं आने से कोई परहज नहीं है डिस्टंस में बैठें अभी हम हरी सिंग पारक में हैं और हमारे सथ एक स्क्योर्टी और यहां पे कुछ समय पहले हमने इनको देखा कि इस डंडा लेके जो है कुछ बच्चों को डाटते हुए नजर आए थे हम इनसे जानते हैं क्या कुछ कारण थे उसके अंकल पहले अपका नाम जाना चाहेंगे और कहा रहते हैं मैं खुशी राम नाम मेरा है मैं बिलांग लड़का लड़की यहां जी दो लड़के दो लड़कियां थी वो गलत हरकते हैं कर रहे थे इसलिए हमने उनको डंटा और गेट से बाहर निकाला हम मैसेज देना चाहते हैं उनके माबाप को कि बहुँ यह लड़कियों को आप पूछते हो कि स्कूल गई नहीं गई अटे लड़क में होती हैं शाम को बताएंगी हम स्कूल में थे माबाप का फर्द एक बनता है कि हफते में एक बार एटेंडेंस चक करे स्कूल की तब पता चलेगा उनको कि बहुँ यह प्रेजिंट हैं स्कूल में नहीं हैं तो यहां ऐसाई भगदर होगी तो बहुत मुश्किल है यहां पर कैमराज भी लगे होंगे जो स्कूर्टी रूम में आप देखते होंगे क्या कुछ यहां पर हो रहे हैं हमारे इसमें अंदर में नहीं है यह रोड पे हैं इदर नहीं है अंदर वाली साइड पारक वाली साइड नहीं है अभी लगा रहे हैं पता नहीं कब तक लगेंगे, तो आपको किसी ने मतलब शिकायत की कि यहां पे इस तरह की कुछ हरकात हो रही है? हम सर दस-दस मिनट के बाद चकर लगाते हैं, जब हमें नदर आता है हम डांटते हैं, क्योंकि हम भी परिवार वाले हैं, हमें भी बच्चे हैं, हम नहीं चाहते कि बे ऐसी हरकत हो, क्योंकि महोल इससे खरब होता है, यहां कई लोग फैमली लेके आते भी नहीं अब, इस वज़ा से, यहां के लड़के मानते नहीं, यह दर से कुछ बोलो, उदर से वो दाड़ा मारने को आ जात यह है, यहां, स्टिकनस होनी चाहिए, और मैं यही मेसेज देना चाहता हूँ, माबाप के लड़की के माबाप को, कि भई अपने बच्चे को पूछो, ध्यान रखो, यह कहां जाती है, कि स्कूल में जाती है, या नहीं जाती है, अटेंडनस चक करो, जैसे हम करते हैं, अगर कोई आ भी रहा है, लड़का, लड़की, दोस्त हैं, आ रहे हैं, लेकिन उस तरह की हरकत ना करें, कि किसी दूसरे को दिक्कत आए, अगर आने से किसी को परहज नहीं है, लेकिन डिस्टंस में बेठे, अपने बातें करें, यह हाथ आप आई, यह हमें पसंद नहीं, ना पसंद है, हमें भी नहीं, तो किसी को भी पसंद नहीं यह चीज़, अपनी बच्चीओं को लेकि आ रहा है, तो मतलब उसके सामने इस तरह की हरकत होगी, यह हरकत होगी, तो कौन आएगा, कई लोग तो यहां से आँखें बंद करके भाग जाते हैं बाहर, तो यह थोड़ा वो यह करें, चग करें, यूनिफर्म में ही होते हैं, बचे यहां पर, यूनिफर्म में बचे घुमते हुए दिखते हैं, हाँ रहा हमेशा, यूनिफर्म में यह आते हैं, यह दस बज़े आते हैं, तीन चार बज़े चले जाते हैं, स्कूल टार नहीं, ना प्रि अच्छी आपने हो एक जब हम इस तरह की नौबत भी आई कि लड़ाई जगड़े पर बाता लाका एग दो तीन बार हो आ है फिर पलिस बिलानी पड़ी हमें अच्छा अजी तो पुलिस की इसाब से दो बचे एक बार पुलिस लेकर गई थी यहां से एसा भी हुआ है तो क्या इजद रही इन्सान की? उस फैमिली के लिए क्या इजद रही? जब लड़का लड़की ठाने में चले जाएंगे तो क्या रहा? इसलिए माबाप से यही नवेदन है कि बच्चों का ध्यान रखिए और हमेशा के लिए इनको पुछिए कहा है? क्या है? लेट आई तो क्यों आई जल्दी जा रही है क्यों जा रही है यह तो माबाप का फर्द है और खासकर प्रिंसिपल का भी फर्द है यह कि पार्कों में जरा नजर मारे कि मेरे स्टूडेंट कहां है उस को प्रिंसिपल को यह पता नहीं है मेरे अटेंडंस कितनी लग रही है अटेंडंस लग हाथा पाई के लिए ने बना है कुछ और भी पार्कें हैं जहान जो काफी बदनाम है वहाँ पे फैमिली जाना प्संद नहीं करते हैं कि खूले हम वहां पर उस तरह की हरकात होती है और पुलीस भी जो है वहां पे गश्त लगाती है लेकिन जिस टाम जिस समय गश्त लगता ह कुछ लोग पकड में आ भी जाते हैं कुछ नहीं भी आते हैं और पूरा दिन उस तरह की कारवाई अब हरी सिंग पार्ट का ज्यादा तर एरिया जो एक खुला है यहां पर मैं दिखता है यहां पर फिर भी इस तरह की हरकत से बाज नहीं आते हैं शर्म नहीं इनको साथ में रोड है ओपन है यहां से लोग तमाशा देखते हैं रोड से कोई शर्म नहीं उनको हरकतों से बाद आते नहीं है और खासकर यह स्कूल और कालिज के लड़के यह नहीं का है यह ज्यादा अब भी तंग आ जाते होंगे वह तंग आते हैं हर पांच मिनट के बाद चकर लग पारी सिंग पारिक में मौझूद हैं कुछ साल पहले इस यह पारिक बना है और फैमिली लेके बचे लेके यहां पे पूरा परिवार लेके लोग आया करते थे अब जिस नहीं से अंकल जी कह रहे हैं कि अब लोग परिवार लेके आना यहां पर जो है पसंद नहीं कर रहे ह क्योंकि उस तरह की हरकतें जो हरकतें बाकी पार्क्स में हुआ करती थी जहां पे पुलीस की गश्ट तक लगानी पड़ी और एक मुहीम भी छेड़नी पड़ी मजनू के खिलाफ जो एक मजनू टाइप जो लोग होते हैं उनके खिलाफ उनके चलांस भी होते थे कारवाईया भी होती थी वही कुछ अब यहां पर भी देखने को मिला कुछ समय पहले हम इंट्रूएक कर रहे थे वहां पर हमने देखा कि अंकल जी जो हैं वो कुछ बच्चों के पीछे पड़े हैं और हमने चाहा कि हम जाने इनसे की क्या कारण थे उसके पीछे के और किसी परिवार जो है शकायत की थी कि हम अपना परिवार लेकर यहां पर आए हैं और इस तरह की हरकते हमारे पास में हो रही हैं तो हमारे बच्चों पर इसका क्या असर होगा तो कहने कहीं ठीक ही कहा है इन्होंने भी कि अगर आपके बच्चे-बच्चियां घरूं से बाहर हैं स्कूल को बीया नहीं और जो बचे-बच्चियां पर्फ में जाते बी हैं बिश् साथ में होते हैं। इस तरह की हरकते करने से बाद आत चाहते हैं है गार मेसेज hmmu की इक सभयता इक शरम जो पृजकर तरह के लोग साद हैं कुछ इस तरह की लोग हैं जो इस तरह की हरका पे कारवाहिब होनी चाहिए और जो एक माहौल को खराब करने की कोशिश करते हैं, उनके लिए जो है, स्क्योटी यहां पे हर वकर जो है, हर पांच मिन्ट में जो है, राउंड अप करती है कि इस तरह की कोई हरकत ना हो, और फैमिलीज यहां पे आती हैं, उसका भी मदद नजर रखें आप जितने भी इस तरह की कुछ मिस, जो इस तरह की चीफ हरकतें ना करें, जिससे दूसरों को परशानी आए, इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के आप देखते रहें, नियुसाहर इंडिया, मैर फाजमडाएंग, कैमरमें शानवाज के साथ.